नमस्कार दोस्तों, ओजांग टाइम्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका गाइड ओजांग। आज करंट टॉपिक में मैं बात करने जा रहा हूं DDoS के बारे में, यानी डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विसेज के बारे में। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विसेज एक हमला है, ऑनलाइन साइबर अटैक है, और इसमें जो ऑनलाइन सेवाएं होती हैं वो कई सोर्सेस से एक साथ उस ट्रैफिक पे अटैक किया जाता है और वो सर्विसेज अचानक से ठप पड़ जाती हैं और वो बहुत महत्वपूर्ण सर्विसेज होती हैं। हाल ही में एक बहुत बड़ा DDoS हमला बेल्जियम में हुआ और इसमें से 200 से ज़्यादा जो ऑर्गेनाइजेशन, महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें गवर्नमेंट, वहाँ की पार्लियामेंट, वहाँ के इंस्टीट्यूशंस, यूनिवर्सिटीज़ और तमाम तरह के रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस थे, उन सब की वेबसाइट्स ठप हो गई और वो ऑनलाइन सर्विस दे पाने में सक्षम नहीं रहे। DDoS के जो हमले होते हैं बहुत ही संगठित साइबर क्राइम के अंतर्गत आते हैं और इस तरह के हमले राष्ट्र की पूरी जो एक गति है, पूरी जो ऑनलाइन सेगमेंट है, चाहे वो बैंकिंग हो, हॉस्पिटल्स हो, इन सबको ठप कर देती है और इस तरह के हमलों से राष्ट्र को बहुत बड़ा नुकसान होता है और बेल्जियम को इस तरह का हमला अभी देखने का शुरू हुआ। DDoS का हमला 4 मई से शुरू हुआ और लंबे समय तक चला और इस समय तमाम तरह के जो इंस्टीट्यूशंस थे, तमाम तरह के जो गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशंस थी, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, उन सब की सेवाएं बाधित हुई। दोस्तों, ये एक खतरा पूरे विश्व के सामने मंडरा रहा है और तमाम ऐसे देश जो इस तरह के साइबर हमले का शिकार हो सकते हैं, इसके लिए पूरे विश्व में एक मंच बनाने की बात चल रही है कि इस तरह के संगठित जो डिनायल ऑफ सर्विसेज हमले होते हैं उससे किस तरह से लड़ा जा सकता है। तो DDoS एक तरह का एक ऑर्गेनाइज्ड साइबर क्राइम की तरह है, जहां पर बड़े पैमाने पर किसी भी राष्ट्र के महत्वपूर्ण जो ऑनलाइन सर्विसेज होती हैं उनको अचानक से ठप करने का प्रयास किया जाता है। उम्मीद है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रही होगी। एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। जुड़े रहिए मेरे साथ और वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं।